जब आप 18 साल के होते हैं, तब आप हमेशा शादी के खिलाफ होते हैं। लेकिन जब आप तीन साल के थे, तब शादी के पक्ष में थे। आपके माता पिता की शादी। तो ये आपके सोचने वाली बात है कि क्या आप ऐसा जीवन जीना चाहते हैं जहाँ भावनात्मक रूप से आप हमेशा किसी की तलाश करते रहें, या आप इसका ऐसा समाधान करें कि आप अपनी बुद्धि और समय कुछ और रचने में लगा सकें।
मुझे ये विश्वास था, या शायद मुझे ये विश्वास दिलाया गया था, कि जीवन में एक ही जीवन साथी होता है। लेकिन अब मैं देखती हूँ कि एक ही इंसान के साथ रिश्ता होना जैसी चीज़ अब नहीं होती। वो पूरा विचार अब खत्म हो गया है। तो आप इस बारे में क्या सोचते हैं?
आ, वो खत्म नहीं हुआ है, शायद जेएनयू में खत्म हो गया है। बाकी की दुनिया में ये वाकई खत्म नहीं हुआ है। चाहे आप चाहे आप अमेरिका चले जाएँ, जहाँ कई लोगों के साथ रिश्ते सामान्य चीज़ लगते हैं, वहाँ भी उन्हें विश्वास होता है ये जीवन भर के लिए है। लेकिन बेशक दो सालों बाद जीवन खत्म हो जाता है। वो अलग बात है, लेकिन जब वे शादी करते हैं, उन्हें विश्वास होता है ये जीवन भर के लिए, तभी वे हीरे खरीदते हैं। उन्हें लगता है ये जीवन भर का निवेश है। वे पैसे लगाते हैं, लेकिन दुर्भाग्य से कई चीज़ों के कारण रिश्ते बिगड़ जाते हैं और उनके इतने आसानी से बिगड़ने का एक कारण है, लोग अपने जीवन में काफ़ी बाद में मिल रहे हैं। देखिए, जब लोग छोटी उम्र में मिलते थे, जब उनका व्यक्तित्व सख्त नहीं था, वे जल्दी मिलते थे, सत्रह अठारह साल में, तब दो लोग आसानी से एक हो जाते थे, आसानी से। अब वे तीस में मिलते हैं।
Now both are concretized, two concrete blocks.
अब दोनों सख्त हैं, दो सख्त ढांचे। लेकिन मैं देख रहा हूँ कि अगर युवा लोग शादी करते हैं तो वो निभाते हैं। अगर पचास से ज़्यादा की उम्र में शादी करते हैं तो निभाते हैं, क्योंकि वे फिर से नर्म हो जाते हैं। तीस से पचास की उम्र के बीच सीमेंट का ढांचा जैसा होता है, मज़बूत व्यक्तित्व होता है, तब टकराव होता है। अगर वे समझदार हैं तो कोई परे की चीज़ ढूंढ लेंगे। तो एक से रिश्ता या ज़्यादा से रिश्ता या जैसा भी रिश्ता हो, अगर आप जानना चाहते हैं तो यह समझना महत्वपूर्ण है कि हम सब यहाँ हैं, आप और मैं यहाँ हैं। इसका मतलब है कि एक स्त्री और एक पुरुष का कुछ समय पहले मिलन हुआ था। शायद आप सोचते हो कि वे माता पिता हैं, है ना? वे प्यार नहीं करते, वे सेक्स नहीं करते, कुछ नहीं, क्योंकि बस एक पुजारी ने मंत्र बोला तो आपका जन्म हुआ, शायद। नहीं, ऐसा नहीं है। किसी में शारीरिक ज़रूरत थी तो उन्होंने शादी के द्वारा उसे संभाला और हम यहाँ हैं। जब हम 18 साल के होते हैं तब हम हमेशा शादी के खिलाफ होते हैं।
लेकिन जब आप तीन साल के थे, तब शादी के पक्ष में थे, आपके माता पिता की शादी। जब आप तीन साल के थे, तब आप क्या खुश नहीं थे कि आपके माता पिता की शादी स्थिर है? हेलो? जब आप अट्ठारह के होते हैं, तब फ्री सेक्स और शादी गैर ज़रूरी है वगैरह सोचते हैं। लेकिन पचास पचपन के हो जाने पर आप फिर से एक लंबे रिश्ते के बारे में सोचते हैं। तो ये आपके सोचने वाली बात है, क्योंकि आपका जीवन है। ये सोचना कि क्या आप ऐसा जीवन जीना चाहते हैं जहाँ भावनात्मक रूप से आप हमेशा किसी की तलाश करते रहें, या आप इसका ऐसा समाधान करें कि आप अपनी बुद्धि और समय कुछ और रचने में लगा सकें। आपका रिसर्च या काम या आप जो भी कर रहे हैं, अगर भावनाएँ और शरीर स्थिर हों तो अपनी बुद्धि को इस्तेमाल करने की आपकी क्षमता काफ़ी बेहतर होगी, वरना हर दिन आपको यहाँ वहाँ घूमकर किसी को ढूंढना पड़ेगा। नहीं, मैं यूँ ही नहीं कह रहा, क्योंकि मुझे इतना बुरा लगता है। यूनाइटेड स्टेट्स में जिन लोगों को मैं जानता हूँ, आप जानते हैं, अब मुझसे हज़ारों लोग जुड़ चुके हैं। चालीस पचास साल से ज़्यादा उम्र के लोग, महिलाएँ, वे शानदार इंसान हैं, लेकिन वे सब आजकल ऑनलाइन होती हैं, वरना वे किसी बार में जाकर इंतज़ार करती हैं। आज कोई उन्हें अपने साथ लेकर जाएगा। ये भयंकर है।
टिंडर पीढ़ी।
माफ़ कीजिएगा,
टिंडर पीढ़ी।
आप इसे जो भी कहना चाहें। एक 45 साल की महिला जिसे एक अच्छे वातावरण में प्रेम और आदर मिलना चाहिए, अब वो वहाँ बैठकर किसी अनजान व्यक्ति के आने का इंतज़ार कर रही है और वो अगले दस मिनट में फैसला लेगी जब वो उसके लिए ड्रिंक या डिनर खरीदेगा या कुछ और। ये दुखद है। इसका मतलब ये नहीं है कि हर कोई उस दिशा में जाएगा, पर आपको समाज के बारे में सोचना चाहिए। किसी सामाजिक ढांचे को तोड़ने से पहले आपको सोचना चाहिए कि क्या एक बेहतर ढांचा लाया जा सकता है। हमारे जीवन के किसी भी चरण में ये सभी को समझना चाहिए, चाहे कोई सामाजिक ढांचा हो या राजनीतिक ढांचा या समाज की कोई मनोवैज्ञानिक व्यवस्था, जो भी हो, उसे तोड़ने से पहले हमें सोचना चाहिए कि क्या हमारे पास कोई बेहतर सिस्टम है। बेहतर सिस्टम के बिना अगर आप मौजूदा चीज़ को तोड़ते हैं जो ठीक-ठाक काम कर रहा है, तो सब गड़बड़ हो जाएगा।